आप दोस्तों स्वागत है आपका हमारे काफी शांदार पुलोग में तो आज हम है इस इद्धाद नगर जिले के डुमरिय गंचेतर में जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते हो कि डुमरिय गंचेतर बार से पीडित है यानि कि डुमरिय गंच में बार का पानी घुच चुका है तो अभी हम यहाँ पर डुमरिय गंचेतर के कुछ गाउं में चलेंगे जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर पूरा बार का बानी भरा हुआ है यह है मेरे पीछे गाइस यह बगावा घाट है तो अभी चलकर इसका वीडियो आपको दिखाते हैं और इसके बाद दोस्तों हम दुमिरेगन चेट के जितने गाव बार से पीडित हैं उन सभी गाव में हम लोग चलेंगे उसकी ग्राउंड रिपोर्ट आ और यह हम अभी राप्ती नदी के टट पर स्थित हैं और मेरे पीछे आप देखते हो कि पानी का बहाव कितना ज्यादा है कितना ज्यादा यहां राप्ती नदी का जलस्तर बढ़ चुका है और हम अपने कैमरा मेंन से कहना चाहेंगे कि यहां पर खूंगा दिखाईए यह कितना ज्यादा पानी यहां पर निरंतर बहता जा रहा है और भाई जो यह टट है यहां पर दिवाल बनी हुई है यहां पर भी देख लो पानी कैसे यहां पर भी दाखिल हो रहा है पानी तकता हूँ गाय है असर भै आपको क्या लग रहा है वह एक गाय का शो है वाई जो क दोस्तों यह पीछे राप्ति नदी इस से दिखाने का परियास करें यह दोस्तों बैदोला भरडिया बांध है तो आज इस वीडियो में दोस्तों डुमरिया गंज के सभी बंधों का हम निरक्षड करेंगे जितने भी तटबंध है राति ने दीके उन सभी तटबंधों को आपको दिखाएंगे कि उन सभी का क्या हालात है क्यूंकि दोस्तों ये तटबंध ही हैं जो बाढ़ की वज़ा से रोके हुए हैं एक जगा पर दोस्तों रमवापूर निब इस गाओं में चलेंगे और वो सब आपको दिखाएंगे तो वीडियो में आप लोग आखिर तक बने रहे हैं देखे दोस्तों अभी हम लोग मौजूद हैं बैदवला भरडिया तटबंध पर और ये पूरा बंधा आगे तक है तो ये पूरा बंधा आपको दिखाएंगे कि यहां पर क्या हालात हैं यहां पर क्या इस्तिती है चलकर आपको दिखाते हैं और बंधे को सुरचित करने के लिए क्या परियास किये जा रहे हैं वो भी सब आपको दिखाएंगे दोस्तों अभी मैं हूँ बैदवला भरडिया बान पर और यह पूरा बैदवला गड़ है जैसा कि आप देख सकते हो और यह है थटबंद बोरे में गाइस बालु भर का सब रखा हुआ है ताकि यह बंद कटे ना बहुत ही अच्छा काम है जाजा यह अच्छा मतलब कमी कटा कर रहे हैं यह बहुत अच्छा काम कर रहे हैं बहुत अच्छा काम कर रहे हैं तो दोस्तों अभी हम लोग बगावा के घाट से आ चुके हैं रापती नदी पर डुमिरे गंची रापती नदी पर जैसा कि आप देख सकते हो तो यहां का क्या अपडेट है भी आपके साथ शेर करेंगे और कैमरा में इसे चाहेंगे वो पूरा पानी दिखा दे भाई अभी हम लोग चलेंगे इसके बाद माली मैनहा में और डुमिरे गंच के पच्छिन साइड में जो गाउं है जो कि गाउं पूरा बाड से पीडित हो चुका है तो उस गाउं में भी चलेंगे अभी हम लोग ग्राउन्टि पोड लेंगे तो वीडियो में भाई बने रहो दोस्तो हम लोग धातनगर जिले के डुमिरेगंज छेत्र में रमवा पूरो नेबुवा नौरंग्या गाउं में थे और यहां पर हम लोग नहीं दूरा आपको दिखाए कि कैसे यहां के लोग बाढ़ से पीडी थे तो दोस्तो हम लोग डुमिरेगंज की राब्ति निदी से आ चुके हैं और अभी हम लोग बढ़ रहे हैं दोस्तो माली मेंज की बांध की तरफ और यह है डुमिरेगंज का तडबंध और यह पूरा भाई साथ देखो राब्ति निदी का पानी कैसे भर चुका है यहां पर कैसे पानी जा रहा भाई और यही बंधा गाई जिसके बांध से होते हुए डुमिरेगंज के बांध से होते हुए आ चुके हैं एक पीछे जो मेरे देख सकते हुए यह गाउं है डुमिरेगंज के आगे इस गाउं का नाम भाई बंगवा है अभी मैंने एक जन से पूछा था पता नहीं उसने सही बताए है नहीं यह पूरा गा कि आपको दिखी रहा होगा और यह गाओं है भाई और ये पूरा गाइस देखो धारा कैसे है हम लोग गाइस इतना पूरा पानी में गाड भर पानी में चलके वीड़ो बना बना एक आ रहे है बाकि यहां पर धारा पर एक वीडabout देखे हैंगे, जिसमें ये वीडेयो दोस्तों सिधार नगर के एक गाउ का है, जो की राप्तिनदी के बाज़ से पूरी तरह पीडित है, इस गाउं में दोस्तों राप्तिनदी का पानी घुच चुका है, जिसके वजा से यहां पर कोहरा मचा हुआ है, दोस्तों ये पूरा गाउं प्लाइन करने को मजबूर हो गया है। गाउं के लोग अपना घरबार छोड़कर अपना सभी सामान लेकर अपने रिष्टेदार में ये कहीं दूसरी जगा पर जाकर सिफ्ट हो रहे हैं। या इसी जैसे दूसरे जानवर काट लेते हैं तो ऐसे हालत में दोस्तों उस वेक्त को होस्पिटल पहुचाने से पहले ही उसकी मिर्त हो सकती है। इसलिए दोस्तों यहां के लोग अपना गाउं छोड़कर दूसरे गाउं की तरफ पढ़ रहे हैं। और दोस्तों आप लोग ने बनगवा बता दिया था गलती से इन भाई साब की गलती से मैं ने बता दिया था बनगवा बाके दोखो उसे लोग नाओं से आ रहे हैं। तो मैं हम भी दुमेरेगंच के तटपंद पर और यहां मेरे पीछे भाई आप देख सकते हो यह जो गाउं जीखरा यह है में है सब खाने पीने का सामान लोग लेकर अभी नाओ से जाएंगे और कुछ लोग वहां से आ रहे हैं भाई देख सकते हो आप लोग पूरा गाउं भाई साब घर बाद छोड़कर जा रहा है जैसा कि देखो आ रहा है नाओ अभी आपको दिखाते हैं सब दोस्तों नाओ चुकी है और कुछ लोग जो अपना गर्वाद चौड़कर आ चुकैं थे कुछ खाद्य सामाकज्डीज और खाने पीने के सामान लेकर अभ उस गाउं का रहे है है और कुछ गाउं के लोग बायो से यहाँ पर आयald होlar हो चुकी है पुरा रास्ता आने जाने का रास्ता बंध हो चुका है पूरा गाउन भाई साब दूप चुका है बाकी नाव दोखो आकर लग रही है ये डुमेले गंज का बीड़ो भाई सब दूप लगß छेत रहें अधि अब हम लोग है टत्वबंट पर खड़े हैं और ये दिको माहूल है कमेंड बोक्स में बताओ और इस वीडियो को सभी के साथ शेयर करो मिलते हैं इसी तरह कि और नई वीडियो के साथ तप तेक लिए गाई इस पाई